अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Umm Ayesha. Ayesha और नायला को जब मालूम पड़ा कि यास्मीन की तबीयत ठीक नहीं, वो हॉस्पिटलाइज्ड हैं, तो फ़ौरन से पहले दोनों ही माँ बेटियाँ हॉस्पिटल आ जाती हैं। लेकिन फिर जब अनुशे ने आयशा को अकेले में देखा तो बुरी तरह से उससे लड़ने लगी। ताईजान तुम्हारी तरफ गई थी ना, तुमने कुछ ऐसा कहा ना कि उन्हें सदमा पहुंचा और वो इस हाल तक पहुंच गई। घर से तो वो बिल्कुल ठीक ठाक गई थी, बस एक बार, एक बार, बस एक बार उन्हें होश आने दो। अगर उन्होंने कहा कि तुमने कोई ऐसी बात की थी तो देखना तुम्हारा क्या हाल करूंगी मैं। अब अनुशे तो अनुशे, असवन ने भी आयशा को बहुत बातें सुनाई। मेरी मामा तुम्हारी तरफ गई थी ना, क्या बात हुई, आखिर क्या कहा तुमने उन्हें कि उनकी ये तबीयत हो गई, वो बिल्कुल ठीक ठाक थी। और हाँ, तुमने क्या असवन शकील के ख्वाब देखने शुरू कर दिए? इतनी औकात है तुम्हारी? तुम्हें तुम्हारी औकात दिखाना बहुत ज़रूरी है। तुम्हें क्या लगता है अगर मामा तुमसे बैठकर अच्छे से बात कर लेती हैं, तुम्हारी कंपनी को एंजॉय करती हैं, तो इसका ये मतलब है कि तुम उनकी बहू बनने के ख्वाब देख लो। ये ख्वाब देखना छोड़ दो, क्योंकि असवन शकील तुम्हारी जैसी लड़की के हाथ नहीं आने वाला। आजकल तो हर दूसरा इंसान औकात की बात करता है, जबकि औकात तो अल्लाह पाक ने सबकी एक जैसी रखी। हर इंसान को मट्टी से पैदा किया और हर इंसान को मट्टी में ही जाना है, तो फिर काहे की औकात, कैसा स्टेटस। इंसान जब ये छोटी सी बात समझ जाए तो उसकी अकड़ ख़त्म हो जाए, और जब अकड़ ख़त्म हो जाए तो उसमें आजिज़ी आ जाएगी, और आजिज़ी मेरे अल्लाह को बहुत पसंद है। आयशा अनुशे और असवंत की बातों से डिसहार्ट होकर घर आ जाती है, और जब घर आई यहाँ पर भी आकर उसे सिर्फ यास्मीन का ख्याल है। रातों में उठकर इबादत करती है और यास्मीन की सेहतयाबी के लिए दुआ करती है। बेशक अल्लाह से गिड़गिड़ा कर और शिद्दत से दुआ की जाए तो ज़रूर कबूल होती है। और अगर दुआ करते हुए आपका ईमान मजबूत हो कि मैं जो मांग रहा हूँ मुझे ज़रूर मिलेगा, तो अल्लाह पाक फिर ज़रूर अता करते हैं। शकील साहिब भी अपनी बेगम की सेहतयाबी के लिए अल्लाह के हजूर दुआ करते हैं, मस्जिद जाते हैं और इमाम को भी दुआ करने का कहते हैं। लेकिन बहुत ही मायूसी के आलम में घर आते हैं और आकर असवंत से कहने लगे, तुम्हारी अम्मी की तबीयत तो यूं की तू है, मैंने इमाम साहिब से भी कहा दुआ करने को, लेकिन कोई अफाका नहीं हो रहा। तुम ऐसा करो, आयशा से कहो कि वह दुआ करे, अल्लाह की बहुत नेक बंदी है और अल्लाह अपने नेक बंदों की दुआएं ज़रूर सुनता है। बेटा तुम आयशा को ज़रूर कहना, वो दुआ करेगी ना, मुझे मालूम है अल्लाह उसकी दुआ रद्द नहीं करेंगे। हो सकता है उसकी दुआ की वजह से ही यास्मीन को होश आ जाए। असवन जो आयशा की इतनी इंसल्ट कर चुका है, भला किस मुंह से आयशा को दुआ करने का कहेगा, उसके पास जाएगा।
ऐसे ही वो एक दिन जब हॉस्पिटल में अपनी माँ की रिपोर्ट्स लेकर माँ के कमरे में जाने लगा, दरवाज़ा खोलकर एंटर होने ही वाला था कि आयशा जाए नमाज बिछाकर नमाज अदा करने के बाद दुआ मांग रही थी और जितनी लगन से, जितनी तवज्जो से वो दुआ मांग रही थी, असफंद उसे डिस्टर्ब करना नहीं चाहता था। बस हाथ उठाए और आयशा के पीछे खुद भी दुआ मांगने लगा, क्योंकि वो जानता है कि आयशा उसकी माँ के लिए ही दुआ मांग रही है। दुआ मांगते मांगते असफंद की आंखों में आंसू भी आ गए। आयशा दुआ मांगकर जब उठी, उठकर यास्मीन पर फूंक मारा और फिर उसे माथे पर बोसा दिया और यहाँ से जाने लगी कि आयशा ने फिर असफंद को देखा, आप आप यहाँ? तो यहाँ पर असफंद जो बिल्कुल मोम हो चुका है, वो तो अब आयशा के सामने गिड़गिड़ाने लगा, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें समझने में गलती की, तुम वाकई बहुत अच्छी हो। कल मैंने तुम्हें क्या कुछ नहीं कहा, लेकिन आज भी तुम मेरी माँ के लिए दुआ ही कर रही हो। मैं वाकई बहुत शर्मिंदा हूँ। तुम अल्लाह से मेरी माँ की सेहत याबी मांगो ना। मैं जानता हूँ कि तुम अल्लाह से जो मांगती हो तुम्हें मिलता है, तुम्हें कभी भी अल्लाह इनकार नहीं करता, क्योंकि तुम अल्लाह की बहुत नेक बंदी हो, अल्लाह तुमसे बहुत मोहब्बत करता है। आयशा की आंखों में आंसू आ गए और वो यहाँ से बगैर कुछ कहे चली गई। दूसरी तरफ अनुशे जो कि हॉस्पिटल के चक्कर लगाते लगाते थक चुकी है, इसीलिए तो वो आज हॉस्पिटल नहीं गई, बल्कि बन ठन कर दोस्तों के साथ जाने का प्रोग्राम है, जिस पर सानिया उसे रोक देती है, तुम जानती हो ना तुम्हारी होने वाली सास की तबीयत ठीक नहीं और असफंद शकील भाई उसके लिए कितना परेशान है। तो यहाँ पर अनुशे बड़ी ही बेपरवाही से अपनी माँ को कहने लगी, हाँ तो उनका परेशान होना बनता है ना, असफंद की माँ है वो। अब फ़र्ज़ करें आपको कुछ हो जाए, आप हॉस्पिटल में हो तो मैं भी तो परेशान होंगी ना। अब तो सानिया गुस्से में आ गई, क्या कह रही हो तुम, अल्लाह ना करे कि मुझे कुछ हो, बस बोलती जाती हो बोलती जाती हो, सोचती भी नहीं हो। फ्रेंड्स, ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग हो चुका है, हर एपिसोड देखने का बहुत मज़ा आता है। आपको ये छोटा सा रिव्यू कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।